Kena Upanishad. Kena upanishad का नाम उपनिषद के पहले शब्द केन से लिया गया है, जिसका अर्थ है किसके द्वारा। यह संसार किसके द्वारा रचा गया है? यह अस्तित्व किसके द्वारा संभव हुआ है? हम किसके द्वारा जीवित हैं और सांस ले पा रहे हैं? हमारा मन और शरीर किसके द्वारा कार्य करता है? इस सब के पीछे कौन है? संसार और प्राणियों को कौन संभव बनाता है? ये वेद प्रश्न है, क्योंकि हम जिज्ञासु हैं, इसलिए हम उनसे पूछते रहते हैं। जिज्ञासा हमारी प्रगति और ज्ञान की हमारी खोज को प्रेरित करती है। हमारे विकास के लंबे क्रम में पृथ्वी पर प्रकट हुए मनुष्यों के विभिन्न संस्करणों में से हम एकमात्र मानव प्रजाति हैं जो जीवित रहे और सफल हुए। हमारी जिज्ञासा ने ही इसे संभव बनाया है। हम न केवल जिज्ञासु हैं, बल्कि आविष्कारशील भी हैं। हम अज्ञात से न केवल डरते हैं, बल्कि उसके बारे में उत्सुक भी होते हैं। जब वास्तविकता, तर्कसंगतता और ज्ञान हमारी मदद नहीं करते हैं तो हम अपने ज्ञान और समझ के अंतराल को भरने के लिए कल्पना का उपयोग करते हैं। हम बिंदुओं को जोड़ने का प्रयास करते हैं और जानकारी की कमी होने पर भी संभावनाओं को अनुमान लगाते हैं। जैसे जैसे हमारा ज्ञान बढ़ता है और हम प्रगति करते हैं, हम उन धूसर क्षेत्रों की फिर से समीक्षा करते रहते हैं और उन्हें नए ज्ञान और परिकल्पनाओं के साथ मान्य करने का प्रयास करते हैं। पृथ्वी पर अपने अस्तित्व के शुरुआती दिनों से लेकर अब तक हमने इसी तरह प्रगति हासिल की है। वैदिक ऋषि इस जिज्ञासा से प्रेरित थे। जंगलों में रहते हुए उन्होंने अपने आसपास की दुनिया का अवलोकन किया, प्रश्न पूछे, उत्तर मांगे, विभिन्न सिद्धांतों और परिकल्पनाओं पर बहस और विवाद किया। kena upanishad ऐसी ही जिज्ञासा की उपज है। अस्तित्व और ब्रह्म की प्रकृति की जांच करने के बाद दृष्टा इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि ब्रह्म के बारे में कोई भी निश्चित नहीं हो सकता है। यदि आप सोचते हैं कि आप उसे जानते हैं तो हो सकता है कि आप उसे नहीं जानते हों।
जब आप अनिश्चित को परिभाषित करने या अवर्णनीय का वर्णन करने का प्रयास करते हैं तो कुछ संदेह और खुलापन स्वस्थ होता है। देवताओं को भी पता नहीं था जब ब्रह्म उनके सामने आए तो वे उन्हें पहचान नहीं सके। फिर मनुष्य उस वास्तव में कैसे जान सकते हैं? हम उस प्रतीकात्मक रूप से या अपेक्षाकृत रूप से कैसे जान सकते हैं? चलिए इस उपनिषद को पढ़ के जानते हैं। kena upanishad. संसार में हम एक प्रधान द्वैत देखते हैं, कारण और प्रभाव, जिसे फिजिक्स में हम एक्शन एंड रिएक्शन के नाम से जानते हैं। फिर भी हम संसार के लिए कोई कारण नहीं देखते हैं। इसके कारण की जिज्ञासा स्वाभाविक रूप से उठती है। आलसी और कायर इस बात पर जोर देते हैं कि इसका कोई कारण ही नहीं है और वे दुनिया और उसके निवासियों का शोषण करते हैं। हालांकि योग और साहसी लोग यह जानना चाहते हैं कि कई सिद्धांत गहन विचारकों द्वारा प्रतिपादित किया गया है, लेकिन जो लोग विचार से परे शुद्ध ज्ञान में चले गए हैं, उन्होंने सर्वसम्मति से हमें कारण के बारे में बताया है और उस अंतर्दृष्टि में प्रभाव को भी पूरी तरह से समझ लिया है, दुनिया और उसके भीतर की सभी चीज़ों को। कुछ सवाल। kena upanishad एक प्रश्न के साथ शुरू होता है, जिसका उत्तर उपनिषद के बाकी हिस्सों में दिया गया है। मन किसके कहने पर सोचता है? शरीर की बोली कौन लगाता है? जीभ को कौन बुलवाता है? वह तेजोमय सत्ता कौन है जो आँख को रूप और रंग तथा कान को ध्वनि की ओर निर्देशित करती है? यह कुछ दार्शनिक प्रश्नों में से एक है जो वास्तव में मायने रखता है, क्योंकि यदि हम गलत निष्कर्ष पर पहुंचते हैं तो यह जीवन के बारे में हमारी समझ को धूमिल कर देगा या विकृत भी कर देगा। उदाहरण के लिए, यदि हम ईश्वर या प्रकृति या घटना कहते हैं तो हम संक्षेप में कह रहे होंगे कि हमारे अस्तित्व से हमारा कोई लेना देना नहीं है, कि हमसे बहुत दूर एक शक्ति हमारे साथ यह सब घटित कर रही है, कि हम समुद्री शैवाल की तरह हैं, समुद्र की लहरों पर बहते हुए, स्थितियों और चीज़ों के लिए तरसने में सक्षम, लेकिन कुछ भी लाने में असमर्थ।
यदि हम आस्तिक हैं तो हमारा मानना है कि यदि हम किसी तरह आवश्यक कार्य करते हैं तो जवाब में भगवान हमें वह देंगे जो हम चाहते हैं, लेकिन फिर भी यह उनका ही कार्य होगा और इसे पूरा करना हमारी क्षमता से परे होगा या हमारे पास एक बार इसे प्राप्त करने के बाद भी इसे बनाए रखना हमारी क्षमता से परे होगा। विशाल ब्रह्मांड में खुद को पूरी तरह से असहाय और इसलिए पूरी तरह से महत्वहीन मानने का यह दृष्टिकोण हमें गंभीर रूप से विकृत करते हुए अपंग और निराश कर देगा। यू आर नथिंग हमारे जीवन का मूल मंत्र बन जाता है कि हम कुछ भी नहीं हैं। एक ऐसा जीवन जो इस कहावत को चरितार्थ करता है कि हम निराश और असहाय होकर बढ़ते जा रहे हैं। हमारे अलावा जो कुछ भी है उससे नियंत्रित होते हैं। यह सचमुच एक जीवित नरक के समान है। इस अंधेरे में उपनिषदों में सन्निहित एहसास चमकता है। एक ऐसा एहसास जिसे हम किसी तरह अपने भीतर गहरे से पहचान लेंगे, क्योंकि वह एहसास हमारे अस्तित्व के सबसे निचले स्तर पर है। हम सत्य सीखते नहीं हैं, हम उसे पहचानते हैं। ठीक है, फिर कौन मन को सोचने, शरीर को जीवित रखने, वाणी की क्षमता को प्रकट करने और इंद्रियों को संचालित करने के लिए प्रेरित करता है? उत्तर, आत्मा कान का कान है, मन का मन है, वाणी का वाणी है, वह श्वास को श्वास है और आँख की आँख भी है। इंद्रियों और मन के स्वार्थ स्वयं की झूठी पहचान को त्याग कर और स्वयं को ब्रह्म जानकर बुद्धिमान इस जीवन को छोड़कर अमर हो जाते हैं। कान, मन, वाणी, सांस और आँख केवल साधन है, केवल दूत है जो उन्हें क्रियान्वित कराती है। श्रवण का श्रोता, मन और विचार का साक्षी, वाणी को समझने वाला, सांस का स्रोत और देखने का दृष्टा वह आत्मा है। बाहरी अनुभव भ्रामक हो सकता है, लेकिन यदि हम भ्रम को पीछे पीछे धारणा के ग्रही तक खोजते हैं तो हम वास्तविकता को पाएंगे जो स्वयं है।
एक मोशन पिक्चर में हम बहुत सारी छवियां, बहुत सारे भ्रम देखते हैं, लेकिन जब पिक्चर रुकती है तो हमें वह शुद्ध सफ़ेद स्क्रीन दिखाई देती है जो हर समय उसके पीछे थी, जिसके बिना कोई भी पिक्चर संभव नहीं होती। ऐसा ही है आत्मा। स्वयं को ब्रह्म के अलावा और कोई नहीं। पूर्ण जानना पुनर्जन्म नहीं है। स्वामी प्रभावानंद ने धीरा शब्द का अनुवाद बुद्धिमान के रूप में किया है, लेकिन वास्तव में धीरा का अर्थ जो है वे है जो दृढ़ हैं। इस उदाहरण में वे जो योग के अभ्यास में और योग से उत्पन्न होने वाली अनुभूति में दृढ़ता से स्थापित हैं। ब्रह्म अवर्णनीय। ब्रह्म सभी संवेदी धारणा या बौद्धिक समझ से परे है। फिर भी हम ब्रह्म के अस्तित्व का अनुमान उस चीज को लगा सकते हैं जिसके घटित होने का कारण बनता है, उस चेतना से जो अनुभव करती है और समझती है। तो निष्कर्ष में हमें उपनिषद यह कहता है जिस पर वास्तव में बहुत कम टिप्पणी की आवश्यकता है। उसी ने आँख देखती है, न जीभ व्यक्त करती है, न मन समझ पाता है। उसे हम ना तो जानते हैं और ना ही सीख सकते हैं। वह ज्ञात से भिन्न है और वह अज्ञात से भी भिन्न है। तो क्या हमने बुद्धिमानों से सुना है जो शब्दों में व्यक्त नहीं किया जा सकता, परंतु जिन्हें जिससे बोलती है जिह्वा जिससे बोलती है उसे ही ब्रह्म समझो। ब्रह्म वह वाणी नहीं है जिसकी पुरुषों द्वारा पूजा की जाती है, जो मन से नहीं समझ में आता है, परंतु जिससे मन समझ लेता है उसे ब्रह्म जानो। ब्रह्म वह प्राणी नहीं है जिसकी पुरुषों द्वारा पूजा की जाती है, जो आँख से नहीं देखा जाता, परंतु जिसे आँख देखती है उसे ब्रह्म जानो। ब्रह्म वह प्राणी नहीं है जिसकी पुरुषों द्वारा पूजा की जाती है, जो कान से नहीं सुना जाता, परंतु जिससे कान सुनता है उसे ब्रह्म जानो। ब्रह्म वह वाणी नहीं है जिसकी पूजा की जाती है, वह श्वास द्वारा नहीं खींचा जाता, बल्कि जिसके द्वारा सांस खींची जाती है उसे ब्रह्म जानो। ब्रह्म वह प्राणी नहीं है जिसको पुरुषों द्वारा पूजा की जाती है, जब upanishad कहता है कि हमें ब्रह्म को नहीं जानते तो इसका तात्पर्य बौद्धिक ज्ञान से है। इसलिए जैसा कि यह जारी है, हम ब्राह्मण को एक बौद्धिक विषय के रूप में सिखा नहीं सकते हैं। जब यह कहता है कि ब्रह्म अज्ञात से भिन्न है तो यह ब्रह्म की अज्ञेयता की बात नहीं कर रहा है, बल्कि यह कि ब्रह्म कोई अज्ञात वस्तु नहीं है, जिसे समय आने पर बुद्धि जान लेगी। इस परिच्छेद का सबसे उल्लेखनीय हिस्सा यह कथन है कि ब्राह्मण वह प्राणी नहीं है जिसकी पुरुषों द्वारा पूजा की जाती है। यह दो महत्वपूर्ण बिंदु प्रस्तुत करते हैं। सबसे पहले, वह ब्रह्म कोई वस्तु नहीं है, बल्कि शाश्वत विषय है और परिणाम स्वरूप उसकी वस्तु के रूप में पूजा नहीं की जा सकती। दूसरा, पुरुष ब्रह्म से बिल्कुल भी संबंधित नहीं हो सकता है, लेकिन जो लोग सभी सापेक्ष पहचान से परे चले गए हैं, वह ब्रह्म को अपने स्वयं के रूप में अनुभव कर सकते हैं। जो जानता है वह अज्ञान है और जो अज्ञात है वह जानना है। प्रारंभ में सभी शास्त्रीय टीकाकारों का कहना है कि kena upanishad के इस दूसरे भाग में पहले दो श्लोक एक शिक्षक और छात्र के बीच में एक संवाद है और शेष तीन श्लोक चर्चा की व्याख्या है। सबसे पहले शिक्षक छात्र से कहते हैं, यदि तुम्हें लगता है कि तुम ब्रह्म के सत्य को अच्छी तरीके से जानते हो तो जान लो कि तुम बहुत कम जानते हो। जिसे आप स्वयं में ब्रह्म मानते हैं या जिसे आप देवताओं में ब्रह्म मानते हैं, वह ब्रह्म नहीं है। इसलिए तुम्हें अवश्य सीखना चाहिए कि ब्रह्म का सत्य क्या है। छात्र उत्तर देता है, मैं यह नहीं कह सकता कि मैं ब्रह्म को पूरी तरीके से जानता हूँ, ना ही मैं यह कह सकता हूँ कि मैं उसे नहीं जानता। हम में से वही उसे बेहतर जानता है जो इन शब्दों की भावना को समझता है। ना ही मैं जानता हूँ कि मैं उसे नहीं जानता।
इसमें हमारी मदद करने के लिए स्वामी गंभीरानंद का अनुवाद भी यहाँ दिया गया है। शिक्षक, यदि आप सोचते हो मैंने ब्रह्म को अच्छी तरीके से जाना है तो आप बहुत कम अभिव्यक्ति जानते हैं जो मानव शरीर और शरीर में होती है। देवताओं के बीच इसका बहुत कम अभिव्यक्ति है, इसलिए ब्रह्म पर अभी भी आपको विचार करना बाकी है। छात्र, मुझे लगता है कि ब्रह्म एक ज्ञात है। मैं नहीं सोचता। मैं ब्राह्मण को पर्याप्त रूप से जानता हूँ, अर्थात मेरा मानना ऐसा नहीं है कि मैं जानता हूँ, लेकिन हम धैर्य के साथ इसे सुलझा सकते हैं। ये छंद उस कठिनाई का उत्कृष्ट उदाहरण है जब हम अकथनीय को बोलने और अकथनीय को समझने का प्रयास करते हैं। एक आसान गलती, ब्रह्म न केवल हर जगह है बल्कि वास्तव में सभी चीजें हैं, यह भी हम ठीक से समझ नहीं सकते हैं और इसे सरलता से व्यक्त करना चीज़ों को और भी बदतर बनाना है। इस वजह से उन लोगों के लिए यह आसान है जिन्होंने ब्रह्म का केवल एक संकेत अनुभव किया है। यहाँ तक कि इसका एक संकेत भी जबरदस्त है। कहो, अब मैं ब्रह्म को जानता हूँ, लेकिन यह उस व्यक्ति के समान होगा जिसने समुद्री पानी का एक कटोरा देखकर कहा, अब मैंने समुद्र देखा है। यदि हम ब्रह्म को पूरी तरह से नहीं जानते हैं तो हम वास्तव में यह नहीं कह सकते कि हम ब्रह्म को बिल्कुल भी जानते हैं। फिर भी एक ऐसा ज्ञान है जो बुद्धि से परे है और अनुभवात्मक अर्थ में जानना है और अनजाना दोनों है। जब हम ब्रह्म को जानते हैं तो हम जानते हैं कि इसे जानने का मानवीय अर्थ में नहीं जाना जा सकता। यह अवधारणा पूर्व ईसाई धर्म में भी मानी जाती है, जहां कहा जाता है कि ईश्वर को देखा नहीं जा सकता, लेकिन यह महसूस करने के लिए कि उसे देखा नहीं जा सकता, आपको ईश्वर को देखना होगा।
क्या यह सब हमें भ्रमित करने और रहस्यमय बनाने के लिए कहा गया है? बिल्कुल नहीं। लेकिन इसका उद्देश्य ब्रह्म को बौद्धिक रूप से समझने के निराशाजनक प्रयास को छोड़ना है। तो शिक्षक कहते हैं कि यह सोचना कि हम ब्रह्म को जानते हैं, जबकि हमें उसके अस्तित्व का केवल एक संकेत मिला है, यह गलती है। हालाँकि चतुर छात्र बताते हैं कि हम ब्रह्म के बारे में कुछ कुछ जान सकते हैं। फिर वह बताते हैं कि जब हम वास्तव में ब्रह्म को जान लेंगे तो हम समझ जाएँगे कि हम ब्रह्म को जानते हैं और नहीं भी। यह कहना मूर्खता है, मैं ब्रह्म को जानता हूँ या मैं ब्रह्म को नहीं जानता। ज्ञान में दोनों एक साथ चलते हैं। यदि आपको अभी भी यह विचार नहीं आया है तो चिंता ना करें। upanishad लेखक ने मान लिया कि हम ऐसा नहीं कर सकते, इसलिए उन्होंने चीज़ों को स्पष्ट करने के लिए हमें यह श्लोक दिया। वह वास्तव में ब्रह्म को जानता है जो उसे ज्ञान से परे जानता है, जो सोचता है कि वह जानता है, वह नहीं जानता। अज्ञानी सोचते हैं कि ब्रह्म ज्ञात है, परंतु बुद्धिमान उसे ज्ञान से परे जानते हैं। व्यवहारिक अनुभव ब्रह्म का ज्ञान कोई बौद्धिक मामला नहीं है और ना ही यह अक्षमय इस आम गलतफहमी के बावजूद के रहस्यमय दृष्टि हमें व्यवहारिक जीवन के लिए अयोग्य बनाती है। तो अगला श्लोक हमें यह बताता है, वह जो अपने अस्तित्व की हर गतिविधि के पीछे ब्रह्म के अस्तित्व का एहसास करता है, चाहे वह महसूस करना हो, समझना हो या सोचना हो, वह अमरता प्राप्त करता है। ब्रह्मज्ञान से शक्ति आती है, ब्रह्मज्ञान से मृत्यु पर विजय मिलती है। ईश्वर की अखंड चेतना में रहना ही मुक्ति है। इस संसार में शरीर में रहते हुए भी मुक्ति संभव है। upanishad आगे कहता है, वह व्यक्ति धन्य है जो जीवित रहते हुए भी ब्रह्म को जान लेता है। जिस व्यक्ति को इसको प्राणियों में ब्रह्म का स्वयं के रूप में महसूस किया है, वह अमर हो जाते हैं।
धन्य, वह मनुष्य धन्य है जो जीवित रहते हुए ही ब्रह्म का अनुभव कर लेता है। जिस व्यक्ति को इसका एहसास नहीं होता, वह सबसे बड़ा नुकसान झेलता है। जब वे इस जीवन को छोड़ देते हैं तो बुद्धिमान, जिन्होंने सभी प्राणियों में ब्रह्म को स्वयं के रूप में महसूस किया है, अमर हो जाते हैं। स्वामी निखिलानंद इस श्लोक का प्रतिपादन करते हैं। यदि कोई व्यक्ति यहाँ आत्मा को जानता है तो यह जीवन के सच्चे लक्ष्य को प्राप्त कर लेता है। यदि वह इसे यहाँ नहीं जानता है तो एक महान विनाश उसका इंतजार कर रहा है। प्रत्येक प्राणी में स्वयं को महसूस करने के बाद बुद्धिमान लोग संसार को त्याग देते हैं और अमर हो जाते हैं। यहाँ और अभी उपनिषदों और भगवत गीता में बार बार इसकी पुष्टि की गई है कि यहाँ दुनिया भी पूर्ण अनुभूति और मुक्ति संभव है। यह सनातन धर्म की महिमाओं में से एक है। यह कुछ अस्पष्ट अलविदा आशा नहीं रखता है जो केवल मृत्यु के बाद ही साकार होगी। कपटपूर्ण धर्म का एक निश्चित लक्षण सनातन धर्म की सच्चाई, जिसमें योग भी शामिल है, हमारे जीवन के हर पल में सिद्ध की जा सकती है, जैसे विज्ञान में प्रगति, विशेष रूप में से भौतिकी और खगोल विज्ञान में। हजारों सालों पहले भारत के ऋषियों द्वारा बताए गए सत्य को प्रकट करती है। हम इस तथ्य को दृढ़ता से पकड़ने की आवश्यकता है कि हम इसी जीवन काल में अज्ञानता और बंधन पर काबू पा सकते हैं। हमें यह सोचने की जरूरत नहीं है कि आत्मज्ञान प्राप्त करने के लिए कई अवतार लेने होंगे। भगवत गीता विशेष रूप से हमारी आध्यात्मिक क्षमता की तात्कालिकता पर जोर देती है। विश्वास झूठे धर्म एक और लक्षण की भी आवश्यकता नहीं है। योग का हमारा अभ्यास और इसके परिणाम स्वरूप चेतना की परिपक्वता हमें उपनिषदों के महान सत्य को देखने, अनुभव करने और प्रदर्शित करने में सक्षम बनाएगी। संदेह के बारे में क्या?
उनका मतलब अंधविश्वास से ज़्यादा कुछ नहीं है। कुछ उदाहरण में अवचेतन स्तर पर सत्य की नकारात्मक अस्वीकृति संदेह के रूप में सामने आती है और हमारी प्रगति में बाधा बन सकती है, लेकिन ईमानदार संदेह नहीं कर सो सकता। मैं आपके लिए ऐसे उदाहरण प्रस्तुत कर सकता हूँ जिनमें मैंने न केवल किसी चीज़ पर संदेह किया है, मैंने उसकी संभावना से भी इनकार कर दिया है, बल्कि फिर भी जिस चीज़ पर मुझे विश्वास नहीं था उसकी सच्चाई भी मैंने स्वयं देखी। योग का मेरा अभ्यास मेरी अंतर्दृष्टि की सीमाओं को उन क्षेत्रों तक धकेलता रहा जिन्हें मैंने अज्ञानतावश, अंधविश्वास या मूर्खतापूर्ण समझा था, और मेरे संदेह और इनकार ने उस सत्य को समझने में एक पल की भी देरी नहीं की जिस पर मैंने अविश्वास किया था। यही कारण है कि भारत के किसी भी धर्म ग्रंथ को ईश्वर का वचन सर्वोच्च और अंतिम प्रमाण नहीं माना जाता है। धर्म ग्रंथ आध्यात्मिक शिक्षकों की तरह केवल रास्ता बता सकते हैं, लेकिन वे निश्चित रूप से सच्चाई नहीं बता सकते। फिर भी आंतरिक विकास के माध्यम से ऐसा कुछ भी नहीं है जो वास्तविकता की खोज में योगी को चकमा दे सके। यही कारण है कि श्री कृष्ण अभ्यास योग, अभ्यास के योग को उन लोगों के लिए आधार के रूप में कहते हैं जो वास्तव में जानना चाहते हैं कि महान हानि जो लोग ईश्वर को महसूस नहीं कर सकते, वे सबसे बड़ी हानि झेलते हैं, क्योंकि वे स्वयं को और ईश्वर को खो देते हैं। तो फिर उनके लिए क्या बचा है? कुछ नहीं। वे अपने ही बंजर मन और हृदय के रेगिस्तान में भटकते रहते हैं। शंकर कहते हैं कि महती विनष्टि ही महाविनाश भौतिक संसार में अंतहीन जन्म और मृत्यु है, जिसके साथ सभी पीड़ाएं, दुख और भय जुड़े हुए हैं। महान लाभ दूसरी ओर बुद्धिमान जिनकी चेतना ईश्वर में दृढ़ता है, स्थिर होती है, वे दुनिया से दूर हो जाते हैं या अधिक सटीक रूप से दुनिया के बंधनों और दोषों से दूर हो जाते हैं और अमर ब्रह्म में हमेशा के लिए प्रवेश करके अमर अमृतम भवंती बन जाते हैं।
धन्य है वे जो एक श्लोक में, परिश्रय में अपने जीवन को पाते हैं। एहसास और उपलब्धि उनकी होगी जिनके उनके लिए अमरता ही उनकी सुनिश्चित और शाश्वत भविष्य होगा। ब्रह्म के पास जाना। kena upanishad काफ़ी संक्षिप्त है और अब एक कहानी पर एक संक्षिप्त प्रतिबिंब के साथ समाप्त होती है। देवताओं की विजय। एक बार देवताओं ने राक्षसों पर विजय प्राप्त की और यद्यपि उन्होंने ऐसा केवल ब्राह्मण की शक्ति के माध्यम से किया था, वे अत्यधिक व्यर्थ थे। उन्होंने मन ही मन सोचा, हम ही ने केवल शत्रुओं को हराया और महिमा हमारी ही है। ब्राह्मण ने उनका घमंड देखा और उनके सामने प्रकट हुए, लेकिन उन्होंने उस उसे नहीं पहचाना। तब अन्य देवताओं अग्नि देवता से कहे, अग्नि, हमें पता लगाओ कि यह रहस्यमय आत्मा कौन है। हाँ, अग्नि के देवता ने कहा और आत्मा के पास पहुँचे। आत्मा ने उससे कहा, तुम कौन हो? मैं अग्नि का देवता हूँ। सच तो यह है कि मैं बहुत व्यापक रूप से जानना चाहता हूँ। और आपके पास कौन सी शक्ति है? मैं पृथ्वी पर कुछ भी जला सकता हूँ, इसे जलाओ। आत्मा ने उसके सामने एक पुआल रखते हुए कहा। अग्नि के देवता अपनी पूरी शक्ति पर उस पर टूट पड़े, लेकिन उसे भस्म नहीं कर सके। इसलिए वह वापस अन्य देवताओं के पास भागे और कहा, मुझे पता नहीं चल सका कि यह रहस्यमयी आत्मा कौन है। तब अन्य देवताओं ने पवन के देवता से कहा, पवन, क्या तुम हमारे लिए यह पता लगा सकते हो कि वह कौन है? हाँ, पवन के देवता ने कहा और आत्मा के पास पहुँचे। आत्मा ने उनसे कहा, तुम कौन हो? मैं हवा का देवता हूँ। सच तो यह है कि मैं बहुत व्यापक रूप से जानना चाहता हूँ। मैं तेजी से आकाश में उड़ता हूँ और आपके पास कौन सी शक्ति है? मैं पृथ्वी पर किसी भी चीज़ को उड़ा सकता हूँ। इसे उड़ा दो। आत्मा ने उसके सामने एक तिनका रखते हुए कहा।
हवा के देवता ने अपने पूरी ताकत से उस पर गिरे, लेकिन उसे हिलाने में असमर्थ रहे। इसलिए वे वापस अन्य देवताओं के पास भागे और कहा, मुझे पता नहीं चल सका कि वह रहस्यमयी आत्मा कौन है। तब अन्य देवताओं ने उनमें से सबसे महान इंद्र से कहा, हे आदरणीय, हमारे लिए पता लगाएँ कि हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि वह कौन है। हाँ, इंद्र ने कहा और आत्मा के करीब चले गए, लेकिन आत्मा गायब हो गई और उसके स्थान पर उमा, भगवान माँ, अच्छी तरह से सजी हुई और अत्यधिक सुंदरता से खड़ी थी। उसे देखकर इंद्र ने पूछा, वह आत्मा कौन थी जो हमें दिखाई दी? वह उमा ने उत्तर दिया, वह ब्रह्म था। उसके माध्यम से अपने आप से नहीं, तुमने अपनी जीत और अपनी महिमा प्राप्त की। इस प्रकार इंद्र और अग्नि के देवता और हवा के देवता ने ब्रह्म की पहचान की। दैवीय शक्ति, यह एक बहुत ही सीधा विवरण है। देवता अधिकतर व्यक्तिगत मनुष्य की बुद्धिमान क्षमताएँ हैं। सैद्धांतिक तत्व बहुत सरल हैं। इंद्रियाँ और मन ब्रह्म को नहीं समझ सकते हैं, लेकिन इसका सत्य ईश्वर, महाशक्ति या आदि शक्ति, महान मौलिक शक्ति के दिव्य स्त्री पहलू द्वारा प्रकट किया जा सकता है कि ब्रह्म प्रकृति का गतिशील पहलू है। दिव्य रचनात्मक ऊर्जा जो पुरुष परमात्मा से अविभाज्य है। परम पिता परमेश्वर अचल चेतना है, जबकि माता परमेश्वर गतिशील चेतना है। सृष्टि का संपूर्ण क्षेत्र माँ है, पिता उसकी अभिव्यक्तियों का दिव्य साक्षी है। माँ वह दिव्य सीढ़ी है जिस पर चढ़कर हम पिता की गोद तक पहुँचते हैं। प्रकृति पुरुष से आती है, पवित्र आत्मा पिता से आती है। सर्वोच्च आत्मा के चेहरे के सामने रचनात्मक ऊर्जा के नृत्य का मूल विचार नीति वचन के पुस्तक में पाया जाता है।
जहाँ वह खुद के बारे में कहती है, भगवान ने मुझे अपने नृत्य का मूल विचार नीति वचन पुस्तक में पाया जाता है, जहाँ वह खुद के बारे में कहती है, भगवान ने मुझे अपने रास्ते की शुरुआत में अपने पास रखा, इससे पहले कि वह शुरू में ही कोई भी चीज़ बनाई। मैं अनंत काल से और पृथ्वी के बनने से भी पहले से स्थापित किया गया था। गहराई अभी तक नहीं थी और मैं पहले ही कल्पना कर चुका था। ना तो अब तक मानी के पानी के सोते फूटे थे, ना तो पहाड़ अपनी विशाल मात्रा के साथ स्थापित किए गए थे, ना ही पहाड़ियों से पहले मुझे लाया गया था, ना ही उसने अभी तक पृथ्वी बनाई थी, ना ही नदियाँ और ना ही नदियों के ध्रुव। जब उसने आकाश को तैयार किया तब मैं उपस्थित था। जब उसने एक निश्चित नियम और दिशा सूचक यंत्र से गहराइयों को घेरा, जब उसने आकाश के ऊपर स्थापित किया और जल के सोते बनाए, जब उसने समुद्र को उसकी सीमाओं सहित घेरा और उसके लिए एक नियम निर्धारित किया, जल अपनी सीमा से आगे ना बढ़े और पृथ्वी नेव संतुलित रहे। मैं उसके साथ कुछ बनाता था, हर दिन प्रसन्न होता था, हर समय उसके सामने खेलता था। दुनिया में खेल रहे हैं। दिव्य माँ साक्षी भगवान के समक्ष सृष्टि का नृत्य करती हैं। हालांकि प्रभावानंद ने उमा गॉड द मदर अभिव्यक्ति का इस्तेमाल किया, लेकिन संस्कृत वाक्यांश उमा हैमावतीम है। भारतीय इतिहास में उमा राजा हिमालय की बेटी थी और इसलिए उन्हें हिमावती कहा जाता था। उन्हें ईश्वर के दिव्य मार्थ पहलू की अभिव्यक्ति अवतार माना जाता था। उमा एक ऐसा नाम है जिसे अक्सर दैवीय शक्ति दी जाती है, लेकिन शंकर के पास हैमवतीम की एक अलग दिलचस्प व्याख्या है। उनका कहना है कि इसका मतलब है वह जो सोने की पोशाक पहने हुए था। यह सबसे दिलचस्प है क्योंकि बाइबल में हमें दिव्य माँ रानी की एक ऐसी ही कल्पना मिलती है जिसे कभी-कभी राजा की बेटी भी कहा जाता है क्योंकि वह राजा से निकलती है, सोने से सजी हुई। दाऊद ने लिखा, तेरे दाहिने हाथ पर ओपीर के सोने से बनी रानी खड़ी थी और कुछ छंदों के बाद राजा की बेटी भीतर से अत्यंत गौरवशाली है। उसका वस्त्र गढ़ा हुआ सोने का है। प्रकाश शक्ति की पुस्तक में हम पाते हैं, वहाँ एक प्रकट हुआ। स्वर्ग में बड़ा आश्चर्य, सूरज के कपड़े पहने एक महिला इस उदाहरण में सोना सूर्य का प्रकाश है। तत्व, अग्नि के देवता, वायु के देवता और इंद्र, ये अन्य देवताओं से श्रेष्ठ थे, क्योंकि वे ब्राह्मण के सबसे करीब पहुँचे और उन्होंने पहचानने वाले पहले व्यक्ति थे। जैसा कि ऊपर कहा गया है, उस उपनिषदिक कहानी में देवता अधिकतर व्यक्तिगत मनुष्य को बुद्धिमान क्षमताएँ हैं। हालाँकि अग्नि, वायु और इंद्र आदि तत्व अग्नि, वायु और आकाश के प्रतिनिधि हैं। ये पृथ्वी को जल तत्व की तुलना में स्वयं के ब्रह्म के करीब हैं, जिनकी शक्तियाँ गंध और स्वाद हैं। अग्नि, वायु और आकाश की क्षमताएँ क्रमशः दृष्टि, स्पर्श और ध्वनि है। ध्यान में हम विभिन्न रंगों की रोशनी देखते हैं, संवेदनाओं का अनुभव करते हैं, जो स्पर्श की आंतरिक विधाएँ हैं, और ओम के मौन जप में हम आंतरिक मानसिक ध्वनि सुनते हैं। ये स्वयं ब्राह्मण की उपस्थिति के तीन प्रकट करता है। हालाँकि, लेकिन सभी देवताओं में इंद्र सर्वोच्च हैं, क्योंकि वह तीनों में से सबसे निकट ब्राह्मण के पास पहुँचे और उन्हें पहुँचाने वाले तीनों में से पहले थे। ईथर शरीर स्वयं से सबसे निकट है और इसकी ध्वनि क्षमता वह है जो हमारी चेतना को ब्रह्म के साथ जोड़ती है। इस प्रकार ईथर ध्वनि सर्वोच्च भगवान है, जिसके द्वारा हम आत्मा को पहचानते हैं और अनुभव करते हैं। सभी में ब्रह्म।
ब्रह्म और शक्ति वास्तव में एक ही है। श्री रामकृष्ण अक्सर आग और उसकी जलाने की शक्ति की उपमा देते थे। अग्नि ही पुरुष है और दाहक शक्ति ही प्रकृति है। यह कहना अशक्तिपूर्ण नहीं है कि प्रकृति ब्रह्म की उपस्थिति का प्रभाव है, स्वयं ब्रह्म है। उपनिषद इसे दोहराते हुए कहता है, यह प्रकृति के संबंध में ब्रह्म का सत्य है। चाहे बिजली की चमक में या आँखों की झपकी में जो शक्ति दिखाई देती है, वह ब्रह्म की शक्ति है। यह मनुष्य के संबंध में ब्रह्म का सत्य है। मन की गति में जो शक्ति दिखाई देती है, वह ब्रह्म की शक्ति है। इस कारण मनुष्य को दिन और रात में ब्रह्म का ध्यान करना चाहिए। इसलिए ब्राह्मण सभी प्राणियों में आराध्य हैं। उसी प्रकार उसका ध्यान करो जो उस पर ध्यान करता है और वह अन्य सभी प्राणियों द्वारा सम्मानित होता है। यह ब्रह्म की उपस्थिति है जो हमें किसी वस्तु की तलाश करने या उसे महत्व देने के लिए आकर्षित करती है। जैसा कि बृहदारण्यक उपनिषद कहता है, यह पति के लिए नहीं है, मेरे प्रिय के प्रति प्रिय है, बल्कि स्वयं के लिए है। यह पत्नी के लिए नहीं है, मेरी प्रिय पत्नी प्रिय है, बल्कि स्वयं के लिए है। यह बच्चों के लिए नहीं है मेरी प्रिय, बच्चे प्यारे हैं, बल्कि स्वयं के लिए है। यह धन के लिए नहीं है, यह ब्राह्मणों के लिए नहीं है, बल्कि स्वयं के लिए है। यह क्षत्रियों के लिए नहीं, यह उच्चतर लोकों के लिए नहीं, यह देवताओं के लिए नहीं, यह प्राणियों के लिए नहीं, बल्कि स्वयं के लिए है। इसका प्रमाण यह तथ्य है कि जब हम सफलतापूर्वक ब्रह्म का ध्यान करते हैं तो अन्य सत्व हमारे अंदर ब्रह्म की उपस्थिति को महसूस करेंगे और तदनुसार हमें महत्व देंगे। यह अब हम पर निर्भर है। शिक्षा अद्भुत है, लेकिन यह पर्याप्त नहीं है।
upanishad ऋषि के छात्र को यह बात समझ में आ जाती है, लेकिन वह गलत निष्कर्ष पर पहुंच जाता है और पूछता है, सर, मुझे ब्रह्म को, ब्रह्म का और अधिक ज्ञान सिखाएं। लेकिन शिक्षक ने उत्तर दिया, मैंने तुम्हें गुप्त ज्ञान बताया है। स्वाभाविक रूप से छात्र यह मान लेगा, जैसे हम, कि गुप्त ज्ञान ब्रह्म आदि के बारे में दर्शन है। इसलिए शिक्षक आगे कहते हैं, तपस्या, आत्मनियंत्रण, आसक्ति के बिना कर्तव्य का पालन, ये उस ज्ञान को शरीर है। वेद इसके अंग हैं और सत्य ही इसकी आत्मा है। इस परिप्रेक्ष्य को महत्व के बड़ा चढ़ाकर नहीं कहा जा सकता। गुप्त ज्ञान दार्शनिक सूत्रीकरण नहीं है, यह अभ्यास है, जिसे कृष्ण अभ्यास योग कहते हैं। अभ्यास का योग। वेद इसके सहायक मात्र हैं, सत्य इसके मूल में है, जिसे अभ्यासियां द्वारा महसूस किया जाना चाहिए। तपस्या, आत्मनिपुणता और कर्म योग गुप्त ज्ञान का शरीर बनाते हैं। बिना कारण के कोई प्रभाव नहीं होता। ये तीन ब्रह्म को जानने के कारण देते हैं, जिसके बारे में ऋषि ने निष्कर्ष निकाला, जो ब्रह्म का ज्ञान प्राप्त कर लेता है वह सभी बुराइयों से मुक्त होकर शाश्वत सर्वोच्च को पा लेता है। धन्यवाद। अगर आपने इस audiobook को लास्ट तक सुना है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक भी कर दीजिएगा, ताकि मुझे ऐसी और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में।